Welcome to super fast English academy. दोस्तों, Indian Army के अंदर एक सबसे अच्छी भर्ती आई है और ये जो भर्ती है वो देख सकते हैं ऑफिसर रैंक के लिए भर्ती है। देखिएगा, ये Indian Army के अंदर टेरिटोरियल भर्ती होती है। अब इसमें मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ, इसमें क्या होता है कि आप, जैसे आप एक स्टूडेंट हैं, आप भी इसमें आवेदन कर सकते हैं और ये टेम्परेरी होती है। इसमें देखो स्पेशल लिखा है ना, part time commitment and not a full time career, ठीक है ना। इसके साथ क्या होता है कि यदि कोई भी इसमें एक्स सर्विस मैन या फिर जो भी कोई बंदा अगर सरकारी नौकरी किसी में भी लग रहा है, इंडियन एयरफोर्स, आर्मी या फिर नेवी में है, तो वो भर्ती नहीं हो सकता, ठीक है, वो मतलब अप्लाई नहीं कर सकते। आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको एक एफिडेविट लगाना पड़ता है कि आप कोई प्राइवेट नौकरी करते हो, प्राइवेट जॉब करते हो, ठीक है ना। आप जैसे कोई ट्यूशन पढ़ाते हैं या फिर कहीं पापा जी के साथ कोई नौकरी करते हैं, कोई ऑफिस में काम करते हैं, कुछ भी आप लगा सकते हैं। थोड़ा सा आपको जो फॉर्म भरते समय वो आपको बताना होता है कि हाँ मैं कुछ कमा रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें देख लीजिएगा, और बेसिकली इसमें इंडियन सिटीजन का होना ही बहुत ज़रूरी है और इसमें मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकती हैं। बात आगे कही गई है कि आपकी उम्र जो है वो 18 से 42 साल यानी कि 18 टू 42 ईयर्स होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर आपने ग्रेजुएट, ग्रेजुएट होना बहुत ज़रूरी है। फिजिकल स्टैंडर्ड की बात की गई है और देख लीजिएगा, और इसमें जो भी बताया गया है कि सबसे पहले आपका एग्जाम होगा वो कि रिटन एग्जाम 28 जुलाई 2019 को आपका पेपर होगा, उसके बाद एसएसबी इंटरव्यू, उसके बाद मेडिकल और उसके बाद आपका ज्वाइनिंग होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये पूरा बता रखा है कि आपका जो सेंटर्स होगा वो कहाँ कहाँ पर होगा और बेसिकली यहाँ पर आपके सिलेबस को भी इन्होंने बता दिया गया है कि सिलेबस में क्या क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर दो अलग अलग पेपर होंगे, फर्स्ट और सेकंड, और यहाँ पर बोला गया है कि दो पेपर एक दिन के अंदर ही होंगे, ठीक है, जिसमें कि आपका रीजनिंग और मैथमेटिक्स है, दूसरा पार्ट होगा उसमें जीके और इंग्लिश का पोर्शन रहेगा, ठीक है ना। इंग्लिश यहाँ पर मैं कवर करा दूंगा यदि आप चाहेंगे तो। इसके बाद देख सकते हैं सिलेबस में यहाँ पर उन्होंने पूरा डिस्क्राइब कर दिया गया है कि इन इन सब्जेक्ट में से क्या क्या पूछा जाएगा और बेसिकली कुछ ज्यादा नहीं है। और इसका जो पेपर होगा देखिए वो ऑब्जेक्टिव टाइप यानी ओएमआर टाइप का इसमें बोला है और क्वालिफाइंग मार्क भी इसमें 40% है और इन्होंने बोल रखा है कि यदि आप कोई भी गलत उत्तर लगाते हैं तो आपको पेनल्टी भी पे करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब ये हुआ कि पेनल्टी लगाई जाएगा, मतलब नेगेटिव मार्किंग है इसमें, ठीक है। अच्छा, और इसमें देख सकते हैं फीस जो है I think दो सौ रुपये के करीबन इसमें फीस है, जो भी हो वो आप एक बार देख लीजिएगा। तो बाकी आ, काफी अच्छी भर्ती है, आप इसे एक बार नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद खुद ये डिसाइड करें कि आपको क्या कुछ करना है या फिर नहीं करना। और इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं बहुत जल्दी दे दूंगा इसके डिस्क्रिप्शन में। आपका जो फॉर्म इसे भर सकते हैं वो 26 मई से स्टार्ट हो गया है, 25 जून तक ये चलेगा। आप इस फॉर्म को जरूर भरिएगा आप आर्मी के अंदर यदि आप जाना चाहते हैं तो। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस इन्होंने बता दिया है कि सबसे पहले आपको एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगा जिसे रिटन टेस्ट बोला गया, उसके बाद इंटरव्यू होगा और उसके बाद एसएसबी, इस तरह से और आगे की प्रोसेस जो वो बढ़ाया जाएगा। दोस्तों यही एक नई अपडेट था। इसके बाद एक, एक और नई भर्ती आई है, उसके बारे में मैं भी आपको बहुत जल्दी जानकारी दूंगा। यदि आप सरकारी नौकरी से संबंधित किसी भी गवर्नमेंट जॉब के लिए अपडेट्स पाना चाहते हैं, यानी उसके रिगार्डिंग कोई भी भर्ती आ रही है उसके बारे में जानकारी चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much.